जन्नी सुरच्छा योजना के तहत सरकारी अस्पतालों में प्रसाव कराने पर कोई भी पैसा वसूले जाने के प्रावधान नहीं है पर हमारे देवगर जिला के अनुमनल अस्पताल मधुपूर में कर्रत एनेम सभी लोगों से उनके प्रसाव के बाद उनसे या उनके परिदों से पैसा वसूलती है साथ ही एनेम इस संदर में कहती बाहर प्रावध क्लिनिंग में जो पैसा खर्च करना पड़ता है उस बचे पैसा का कुछ हिंसा तो मेरा बनता है अपना बची को लेगे तो होस्मिटल होस्मिटल ले जाने का वहां देखते हैं कि बेर्शीट नहीं है और बातरूम भी देखते हैं ये किठो है तो मुकेज गया तो तुसरा बातरूम खुलवाया तो फिर जब दरत पीरा उठने लगता है तो उन लोग तो घंघर पिटता है फिपी उसको डैड़ सोर रफए दे रहे थे लिए कि कि डैडर सोर रिम चाहिए बलता कि डैडर से नहीं है तो लाश में इधर खुछ पाच के उसको दो सब्सुर प्या स्वाया तूम्ती देगी थे हाँए नहीं नहीं है जाना हम उस्पटाल जाते हैं, हम सहिया हैं तो वहाँ है उसको पूछ सुबीदाना मिलता है उसको हम बोलना जाते हैं दिधी लूग को दिधी देखिये मेरा पेशेंडडक तो बोल रहा है कि यवपला नगजिसन भार से माहना पड़ता है हार पेशंड़ में रहए हम बाहर से भी उसको नेजिसन मंगाते हैं और दीदी लोग से दिलवाते हैं दिलवाने बाद उसको परस हो जाता है तो पैसा मंगने लगता है कल का घटना है जो हम सुनिता देवी पेशंड़ है हम अपना परिवार के लें किये रेफ़र हो मिला जिसका नाम हसुनीता देबी यहां पर वहां पर दो दिन रहे होगिने च्छिप देस तैं दीन के बाद जब धि लोग के बोले कैद नहीं ओर आज दिक्कत हो रहा दो तो भोला इग्चिन बाहर से लाना होगा तो बाहर से लेक्षन लेका आए 580 रुपिय तो फिर डिलेवरी होगी रात में तो इसका बात बुलता है, 12 रुप्य के दो, तो थिर नहीं बोले है दो, एक हजार रुप्य के मेरा पास नहीं है उसके चार सु रुप्य का दे रहे है फिर लास्त में 600 रुप दीया तब फिर बोला ठीक है। आपसे यह 600 रुप यह कोन लिया? परतिमादेख कुमारी और सान्ती कुमारी परसंडे जाहिल लख हजे हैं परसंडे ले जही हैं तो महा परसंडे हो जाहे तो बोले लागे हैं, जो पिशा देश में महदोरी होगलो, पिशा द denial चुटी देवो खुटी दोगो तो बोले लागे पर्संतर्वाज मागे ही यह कहीज दिनी पिषवा जात भी बल इह बाष्ते, जटो पिश्वा लगावे भसते, पिषवा हम रहें से दिवे हम आत तो द प्रशाव के दौरान तो तो राज पैसा लिल हलो हाँ चेर सब्सक्राइब के लिए अबर क्लस्टर के करीबन 15 सहियां से बात करती हुए अस्पताल से ये वीडियो फोटेज को दिखाया तो उन लोगों ने भी इस घटना कोई प्रथा बदाई फिर सहियाओ को मोबलाइज करने पर उन लोगों ने इस कुए अस्पता के खिलाब सामुहिक रूप से आवाज उठाने को ठानी और अस्पताल के उपादिक्चक को एस संदर में एक सामुहिक आविजन सोपी एम सिबिल सर्जन और आडीटी को भी संदर में जानकारी दी गए जानकारी देने के दूसरे दिन आडीटी समसले की जांच के लिए अनुमंगल अस्पताल मधुपूर पहुंचे और कुछ सयाओं और मरीजों से मिले साथ ही उन्होंने एनेम और मरीजों के बीच पैसे से सम्मंदित वारतालाप को भी सुने अब देखने की बात है इस मसले पर सम्मंदित अधिकारी को इस आकारतनक पहल उठाते हैं या नहीं मेरा बैक्तिगत सोच यदी मात्रित सिसुदर को कम करना है वस सरकारिस्टाल की मर्यादा को बचाय रखना है तो इस तरह की कुवयवस्ता को मिटाने की जोरत है अनता सुदूर ग्रामिंट्शेथ के लोग सरकारिस्टाल आने से कतराते ही रहेंगे मैं मुकिस्तक धारकन की देवगरजिला का इंडिया अनहट के लिए